मूवी की शुरुवात मेट्रो में होती है, जहाँ पे इस कहानी का मेन क्यारेक्टर इंसू को दिखाया जाता है, जो की एक कॉलेज स्टूडेंट है, वो उस मेट्रो में अपनी मा से बात कर रहा होता है, और वो ट्रेन से स्कूल के बाद वापस अपने घर जा रहा होता है, क्या वो घोस्ट्स को सच्ची में देख सकता है? जब वो लड़के उसे बुली कर रहे होते हैं, तो तभी वो वहाँ पे ट्रेन में एक लड़की की स्पिरिट देखता है. उन विजिन्स को देखकर वो काफी घबरा जाता है. जब वो मेट्रो से बाहर आ जाता है, पुझता है कि क्या उन्हें आहयंग दिखाई दी, तो उसके अंकल उसे कहते हैं कि वो कहानी अब पुरानी हो चुकी है. बाद में हम इन्सू को अपने होम टाउन में वापस जाते हुए देखते हैं, जहाँ पे वो एक ब्यूटिफल स्कूल गर्ल रोज को नोटिस करता है. वो बहुत ही क्यूट और अट्राक्टव होती है, पर इन्सू उसे वहाँ पे एगनो करते हुए दिखाई देता है. फिर वो अपने अंकल सनली के घर पहुँच जाता है, जिनके पास भी उसी की तरह घोस्ट देखने की अबिलिटी होती है. उसके अंकल उसे कहते हैं कि उसे अब इन सभी चीजों से दूर रहना है. वो इन्सू से पूछते हैं कि क्या वो लॉकेट जो उसे अपने दादाजी के पास से मिला, वो अब भी उसकी मदद कर रहा है. और इस लॉकेट को हमने मेट्रो सीन में भी देखा था. ये लॉकेट जब भी कोई गोस्ट नसदी किया तो घर में हो, तो वो लॉकेट घूमने लगता है. और इनसू फिर अपनी बचपन की स्कूल में अड्मिशन ले लेता है. और अपनी फ़मिलियर स्कूल में आने के बाद भी उसकी सिचुएशन और भी खराब हो जाती है. क्योंकि वहाँ पे पूरी बुलीज की एक गैंग है, जो उससे नफरत कर रही है. और वो बंदे वीक स्टूडन्स को परेशान किया करते. और इनसू भी उनमें से एक था. पर एक लड़की, जिसका नाम हिउन जी होता है. वो इनसू को पसंद कर रही होती है. जिससे उसके बॉइफ्रेंड ही चल को परेशानी होती है. अचानक इनसू को उस क्लास्रूम में एक गोस्ट स्पिरिट की प्रेशन्स फील होती है. और वो उस डॉग के पीछे एक लड़की को देखता है, जिसने मास्ट पहना होता है. एक दिन, ही चल इनसू की पिटाई करता है. क्योंकि वो इनसू को स्कूल की किसी भी लड़की से बात करते हुए नहीं देखना चाहता है. और वो उसे कहता है कि क्या उसे आगे के आहुयंग का इंसिडेंट याद है या नहीं, इनसू फिर अपने फ्लाश बैक में पहुँच जाता है. जहां पे इनसू और आहुयंग एक साथ पढ़ाई किया करते. और ही चल उसे हायन जी से दूर रहने के लिए भी कहता है. फिर अगले सीन में हम बुली गैंग की एक लड़की को देखते है. वो अपने घर वापस पहुँच जाती है. और पॉलथीन बैक को अपने एंटरंस पर नोटस करती है. वो लड़की उस बैक को खोलने के लिए वहाँ पर जाती है. और वो बैक खून से भरी हुई थी, जो उस लड़की के उपर गिर जाता है. वो काफी देर जाती है, और अपने दोस्तों को बुलाने के लिए उन्हें कॉल करती है. पर उसके कोई भी दोस्त उसे नहीं सुन पाते. और फिर एक लड़की वहाँ पर दिखाई देती है, जिसे इंसू ने पहले उस डौ के पीछे देखा था. अगले सीन में हम इंसू को रोज के साथ देखते हैं, जिसे उसने पहले बस में देखा था. रोज भी एक गोस्ट होती है, जिसे सिर्फ इंसू ही देख सकता है. और वो उसे ही चल से सामने लड़ने का सजेस्ट करती है, क्योंकि वो बिना किसी रीजन से किसी को भी परिशान करते रहता. और तभी अचानक, जोर से हवाएं उरना शुरू हो जाती है, और रोज इंसू को कहती है, कि वो मास्क गर्ल यहाँ पर आ चुकी है. और वो वहाँ से चली जाती है, वो लड़की ह्यूंजी की फ्रेंट को स्टॉरूम में ले जाती है, और उसे बांध देती है, और फिर वो मास्क गर्ल की स्पिरिट उसे मार देती है. एक दिन, रोज और इंसू साथ में चल रहे होते है, और इंसू वहाँ रोज से आह यंग के बारे में कहता है, आह यंग चाइल्ड हुड में उसकी क्लासमेट होती है, और एक दिन वो मरी हुई पाई गई, जबकि इंसू घोस्ट को देख सकता है, तो आह यंग की जाने का डिसाइड करता है, और वो रोज को बताता है, कि आह यंग अब भी उसका इंतजार कर रही है, और इसी लिए वो यहाँ पर वापस आया, वो आह यंग के घर पर जाता है, और उसके पिता से मिलता है, और उसके पिता उसे वापस देख कर खुश होते है, और तभी एक दूसरे के साथ खुश दिखाई देते हैं, इनसू रोज को अपने हाथ के से वाम करे, वो सिखाता है, और रोज के स्पिरिट होने के बावजूद भी वो एक दूसरे के काफी क्लोस हो जाते हैं, अगले दिन, क्लासरूम में ह्यून जी किसी लड़के को बिना रीजन के प गनाता है, तो रोज वहाँ पर आके उसे परिशान करती है, इनसू उसकी प्रेजन्स को फील कर पाता है, पर उसे लोकेट नहीं कर पाता, बाद में वो अपने कपड़े बदलता है, और रोज उसे क्लोसिट से छिपकर देखती है, बाद में वो अपने अंकल के साथ न्यू करता है, जिसे उसने क्लास में देखा था, एक गोस्ट स्पिरिट उनके साथ होती है, और उन्हें कहती है, कि उस लड़की का नाम से ही है, सानली उससे मास्क गर्ल की कहानी के लिए पूचता है, पर वो सिर्फ उसका नाम ही बताती जाती है, रात में स्कूल के अंदर उस ब जब वो लड़की वाश्रूम के लिए जाती है, और वो लड़का उस क्लासरूम में अकेला रह जाता है, वो वहाँ पे उसका से वेट करते हुए सो जाता है, और जब वो अपनी आँख खोलता है, तो वो मास्क गर्ल उसे मार देती है, वाश्रूम में वो उसकी आवाज दिखाई देता जब वो बाहर निकलने के लिए जाती है तो उस लड़के की लाश उसके सामने गिरती है वो चिलाती है और अपने दोस्तों को कॉल करने की कोशिश करती है पर वो मास्क गर्ल उसके सामने आती है और उसे कहती है कि वो से ही है अगले दिन इनसू क्लास में से ही की information के लिए class में पूछता है और सब कुछ जानने के बाद भी वो उसे say ही के बारे में कुछ नहीं बताते क्यूंकि वो उस bullying gang से दर रहे थे एक लड़की बोलने की कोशिश करती है पर ह्यून जी उसे ना बोलने के लिए कहती है जब इंसू और ना पूछने का message send करती है जब इंसू रोज के साथ इसके बारे में बात करता है तो रोज उसे कहती है कि कोई भी उसकी मौत के लिए जिम्मेदार नहीं होना चाहता जबकि उन सभी को पता है कि उसकी मौत के से हुई जब उसे पता चलता है कि ह्यून जी और उसकी बुली गैंग ने से ही को मारा था तो वो गुसे में ही चल को मारने के लिए जाता है पर ही चल उसे मारने लगता है वो उन्हें कहता है कि उन्होंने से ही को मार दिया तो ह्यून जी silent हो जाती है ही चल उसे मारते जाता है और वो उन्हें कहता है कि से ही उसे नहीं छोड़ने वाली और उन्हें वो सब कुछ सब के सामने सच बताने के लिए कहता है इन सू के वर्ड्स को सुनने के बाद ह्यून जी वरीड होने लगती है और बाद में वो ही चल को सेही के पिता की फोटो उसे दिखाती है और उसे अपने missing friends के incidents के बारे में बताती है और उन्हें पता चलता है कि वो सेही के पिता है जो अपनी बेटी के लिए सभी को मार रही है ही चल उसके पिता को मारने का decide करता है और सेही के घर पहुंच जाता है ह्यूंजी इंसन को बुलाने के लिए कहती है पर ही चल उससे गुसा होता है और उसे मना करता है वो उसके घर में जाते है और ह्यूंजी इंसू को मेसेज करके कहती है कि वो सेही के घर में जा रही है इंसन message को receive करता है और अपने अंकल को इस situation के बारे में बताता है वो सेही के घर जाकर उनकी मदद करने का decide करता है और उसके अंकल उसे locate देकर उसे जाने देते है जब वो उसके घर में जाते है तो वो उन्हें एक box में से आवाज सुनाई देती है वो दोनों दर जाते हैं और ही चल अपने हाथ से दर्वाजे को ठोकता है और ह्यूंजी को सेही की स्पिरिट वहाँ पर दिखाई देती है और इस स्पिरिट को देखकर उसे पता चल जाता है कि सेही ही उन्हें मार रही है तभी उस box में से से ही के पिता बाहर आते हैं और ही चल पर attack करते हैं और उसके पिता ही चल के मरने तक उसे मारते रहते हैं इनसू वहाँ पर पहुँचता है पर वो उन दोनों को नहीं खोज पाता ह्यून जी चिलाती है और सेही के पिता से उनके कर्मों के लिए माफी मांगती है पर सेही के पिता उस पर अटाक करते है और उसे मार देते हैं ह्यून जी की आखरी स्क्रीम सुनकर इंसू उस जगह पर पहुँचता है जहां से सेही के पिता बाहर आते हैं इंसू बाद में अं मास्क पहने दिखाई देती है जब वो मास्क को निकालता है तो उसे पता चलता है कि से ही कोई दूसरी लड़की नहीं बल्कि वो रोज है जिसके साथ वो क्लोस था सीन फिर हमें फ्लाश बाग तक ले जाता है जहां से ही अपने है टीचर से ह्यून जी की बुलियंग के बारे में कम्प्लेन करती है पर वो है टीचर ह्यून जी की इंसल्ट करती है और वो गुस्से हो जाती है हूँझ जी क्लास में वापस पहुँचती है और सेही की नोटबुक्स चेक करती है और उसकी हैंड collect अधि एंड राइटिंग को complain letter से match करती है और फिर उसे पता चलता है कि सेही नहीं उस letter को लिखा था और उसके बाद से ह्यूंजी और उसकी गैंग उसे बुरी तरह से बुली करने लगे वो उसे मारते, उसके बाल काट लेते और उसे मास्क पहनने के लिए मजबूर करते जिससे की वो कुछ बोल ना सके वो उसके बाल को भी जला देते है और जब वो teacher से कहती है कि वो उस mask को नहीं निकाल सकती, तो teacher उसकी नहीं सुनते और उसके साथ एक बुरी tragedy हो जाती है, class में से किसी भी student को उसके साथ क्या हो रहा है, उससे कोई फर्क नहीं पढ़ रहा था, और वो सभी ऐसे बहेव करते जैसे कि say he exists ही नहीं करती, say he उस bullying से परिशान हो जाती है, और घर पे रोने लगती है, जब उसके पिता उससे उनके बारे में complain करने का कहते है, तो वो उन्हें बताती है कि teacher उसकी complain का उन पर कोई भी action नहीं लेंगे, और say he बाद में suicide कर लेती है, बाद में इनसू को उसके घर से एक diary मिलती है, जिसमें सभी victims के नाम के अलावा एक ही नाम पे cross नहीं किया गया था, जो उसके head teacher का नाम था, इनसू फिर अपने अंकल को call करके उन्हें say he के घर में funeral perform करने के लिए कहता है, इनसू फिर head teacher को बचाने के लिए school पहुँचता है, head teacher computer में काम कर रही होती है, और अचानक say he की spirit उसे screen पर दिखाई देती है, और तभी सभी students को library में पहुँचने का message मिलता है, इनसू भी वहाँ पर पहुँच जाता है, और उन्हें teacher के बारे में पूचता है, पर कोई उनके बारे में नहीं जानता था, तभी वहाँ की lights चली जाती है, और say he उनके सामने teacher बन कर आ जाती है, वो gasoline का box उनके सामने fake देती है, say he फिर वापस अपने look में आ जाती है, और उन्हें कहती है, कि उन्होंने पहले उसे ignore किया था, जब वो bullied हो रही थी, और इसी लिए सभी मरने का deserve करते है, इनसू उसे रोकने की कोशिश करता है, पर say he lighter को fake देती है, पर तभी say he की दूसरी personality रोज वहाँ पर पहुंच जाती है, और उस lighter को catch कर लेती है, और यहाँ पर say he एक dangerous character दिखाई देती है, और रोज उसका अच्छा character दिखाई देता है, say he रोज से कहती है, कि क्या वो भूल गई है, कि कैसे वो torture और bullied हुई थी, और अब वो weak नहीं है, वो रोज को गायब कर देती है, और teacher की body में वापस आ जाती है, वो वहाँ पे सभी चीज़ों को अपनी spiritual powers से तोड़ने लगती है, और उन्हें डराती है, इनसू अपने locket से रोज को खोजने की कोशिश करता है, और उसे वो एक लड़की के अंदर दिखाई देती है, वो उसे वो notebook देता है, और उसे सब कुछ रोकने के लिए कहता है, फिर अगले scene में हम एक flashback देखते है, जिसमें दिखाया जाता है, कि इनसन और सेही बचपन में friends होते हैं, और उसने एक बार इनसन को bullied होने से भी बचाया था, और दोनों एक दूसरे से बचपन में बहुत ही करीब थे, और इनसन ने उस notebook में सेही का sketch भी बनाया था, और इनसन उससे माफी मांगता है, क्योंकि वो उसे rose की spirit में नहीं recognize कर पाया, rose उसे lighter देती है, पर evil से ही उसे पकर लेती है, दूसरी तरफ हकारी उस spirit को free करने की ritual complete कर देता है, और इनसन के pocket में जो knife होता है, वो shine करने लगता है, rose उस knife को ले लेती है, और अपने आपको मार देती है, और बाद में अगले scene में, हम इनसन और rose की beautiful memories देखते हैं, और आखरी scene में हम सभी students को say he की grave के पास देखते हैं, बाद में हम इनसन को वापस अपनी school में teacher के role में देखते हैं, और वहाँ पे उसे आखरी bench पर एक spirit बैठी हुई दिखाई देती है, वो students से पूछता है कि उस last bench में कोन बैठा करता, तो वो उसे कहते हैं कि एक लड़की वहाँ पर बैठा करती, जिसने हाल में ही अपनी school change की है, वो spirit in sun के नजदीक आती है, और movie यहाँ पे खतम हो जाती है, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को like जरूर करना, इस चैनल पे अगर आप नए हो और या आप ऐसे ही film's explanation के वीडियोस देखना पसंद करते हैं, तो हमारी इस चैनल को subscribe जरूर करना, Have a good day and thanks for watching.